एज हो गई है, जो उनको आराम दिन में करना था वो नहीं उनको मिला। कंटिन्यूअस कुर्सी पे बैठे थे, पूछताछ चल रही थी, तो परेशानी तो हुई होगी कि आप हमारे साथ मिल जाइए, और वो शायद नहीं मिल पाए हैं, इसलिए वो इस तरह की कार्रवाई। लंच टाइम हो गया था तो खाना के लिए पूछने गई थी, बट क्योंकि ऊपर से कोई आधिकारिक जवाब आया नहीं, किसी ने बताया नहीं, मैं गार्ड से पूछ के मैं वापस आ गई।
कल आपने कहा था कि लालू जी खुद से खा भी नहीं सकते और 10 घंटे से अधिक तक अंदर तक रहे।
बिल्कुल, ये तो सब लोगों ने देखा, मीडिया के द्वारा दिखाया जा रहा था, तो पूरे देश के लोगों ने इसको देखा कि किस तरह से एक बीमार इंसान को, बुज़ुर्ग आदमी को 10 घंटे बिठा के रखा गया।
उन्होंने कुछ कल खाना पीना खाया था या कि नहीं खाया था?
मैंने पूछा तो कहा कि थोड़ा सा ऐसे ही ले लिया था और चाय उन्होंने पिया था।
परेशान दिख रहे थे जब वो निकले बहुत।
बिल्कुल, एक एज हो गई है, जो उनको आराम दिन में करना था वो नहीं उनको मिला। कंटिन्यूअस कुर्सी पे बैठे थे, पूछताछ चल रही थी, तो परेशानी तो हुई होगी।
तेजस्वी जी को भी आज बुलाया गया, अभी तक पता नहीं चल रहा है कि आज भी कितना लेट होगा, कब तक ईडी से निकलेंगे वो।
देखिए, जब हमारे पिताजी को, बीमार इंसान को और उनकी उम्र का भी ध्यान इन लोगों ने नहीं रखा, उनको करीब 9:30 बजे छोड़ा गया, तो ये तो नौजवान है, युवा है, तो इसको देखिए कितनी लंबी समय तक के लिए पूछताछ के लिए रखते हैं।
बगल के राज्य झारखंड में भी इसी तरीके से पूरा हलचल मचा हुआ है हेमंत सोरेन को लेकर। कैसे देख रहे हैं ये जो भी हो रहा है?
नहीं, ये मतलब मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी काफ़ी डरे हुए हैं 2024 के चुनाव को लेकर, मद्देनज़र लेकर के। जिस तरह से बिहार में हुआ, मैंने कल भी कहा था कि हमारे बगल के राज्य झारखंड में भी वहाँ की भी यही करने की कोशिश हो रही है, उनको डराने की कोशिश की जा रही है। पहले उनको कि आप हमारे साथ मिल जाइए, और वो शायद नहीं मिल पाए हैं, इसलिए वो इस तरह की कार्रवाई उनके खिलाफ हो रही है। और एक जनता का चुना हुआ मुख्यमंत्री, और उसने समय दिया था कि मैं 29 से लेकर के 31 तारीख के बीच में मैं हाजिर हो जाऊंगा, और जिस तरह से उनके घर पे रेड किया गया और जो भी हुई, खैर ये तो बिल्कुल आ गए हैं और वो ज़रूर जाएंगे, मतलब कहाँ जाएंगे, वो बिल्कुल जाएंगे।
हालांकि वो आ गए हैं,
वो एजेंसी अगर बुलाई है तो वो जो समय होगा उस पर उनकी कोई मजबूरी रही होगी, वो ज़रूर जाएंगे पूछताछ के लिए।
नहीं, आपको भी टाइम दिया है, क्या लग रहा है कि आप लोग इससे डर जाएंगे लालू जी?
देखिए, ये एक शुरुआत है। मैंने कहा कि जिस तरह से 2024 को लेकर के हमारे देश के प्रधानमंत्री जी डरे हुए हैं और देश के जितनी भी विपक्ष पार्टियां हैं, दल हैं, उनके नेताओं को इसी तरह से डराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं और देश की जनता इसको बहुत अच्छे से बारीकी से देख रही है और इसका खामियाजा मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को और ख़ास तौर पे प्रधानमंत्री को 2024 में भुगतना पड़ेगा।